कि भारतीय जनता पार्टी के पास गिनाने के अनेक मुद्दे हैं, किंतु भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास लेकर के जनता के बीच में जाएगी। भारतीय जनता पार्टी श्रीडूंगरगढ़ ही नहीं, पूरा राजस्थान जीतेगी और पूरे राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराएगा। श्रीडूंगरगढ़ की जनता विशेष तौर से प्रताड़ित है, क्योंकि यहाँ पर दो चैनलों में राजनीति चलती है, कांग्रेस भी राजनीति करती है, कॉमरेड भी करती है।
इस बार आप अपनी टिकट को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
पार्टी तय करेगी किसको टिकट देनी है, जिसको भी टिकट देगी तो पार्टी जीतेगी। हमारा तो कहना मतलब कमल का निशान है, कमल का निशान जीतेगा या इसमें कोई दोहरा नहीं है।
बड़ा विपक्ष के रूप में भी मान सकते हैं, बड़ी पार्टी है, उसमें भी मान सकते हैं कि जो भाजपा पार्टी है वो इन साढ़े चार साल में कोई बड़ा जन आंदोलन खड़ा नहीं कर पाई जनता के मुद्दों को लेकर।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने समय समय पर आंदोलन किया है, यहाँ पर हमेशा प्रदर्शन भी किया है, ज्ञापन भी दिया है, किंतु बहरी सरकार है, सुन नहीं रही है, तो उसका कोई इलाज नहीं है। अब भारतीय जनता पार्टी का राज आएगा तो निश्चित तौर से श्रीडूंगरगढ़ के अंदर में विकास का काम होगा और विकास का काम भी अब जैसे पानी निकासी की व्यवस्था है तो इसमें सीवरेज डाली जाएगी और व्यवस्था करेंगे ताकि पानी की और की दिक्कत नहीं हो और कचरे नाम की चीज़ नहीं हो शहर के अंदर में, ऐसी सफाई की व्यवस्था करेंगे भारतीय जनता पार्टी का राज आएगा तो।
नमस्कार, मैं असगर अली। आज हम श्रीडूंगरगढ़ में हैं और हमारे साथ है भाजपा के कद्दावर नेता ताराचंद जी सारस्वत, जो भाजपा पार्टी में लंबे समय से सक्रिय है श्रीडूंगरगढ़ में और लोगों की जन समस्याओं को लेकर सदैव उनके साथ खड़े रहते हैं और समाधान का प्रयास करते हैं। अभी 2023 चुनावी साल है तो जाहिर सी बात है चारों ओर चुनावी चर्चाएं हो रही है और इसी क्रम में आज हम साक्षात्कार करेंगे, इंटरव्यू करेंगे, जिसमें राजनीति को लेकर तमाम इनसे राजनीतिक सवाल करेंगे, साथ ही श्रीडूंगरगढ़ क्षेत्र के बहुत सारी राजनीतिक मुद्दों को लेकर चर्चा करेंगे। आगामी चुनाव में इनके क्या-क्या विजन हैं, इनको लेकर भी हम ताराचंद जी से बहुत से सवाल करेंगे। सबसे पहले तो ताराचंद जी, आपका हमारे चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत।
ताराचंद जी, बात करें आपके राजनीतिक करियर की, आप लंबे समय से सक्रिय हैं तो बहुत से दर्शक जानना चाहते हैं कि राजनीतिक करियर को लेकर।
देखिए, राजनीतिक क्षेत्र के अंदर में मैं वैसे तो उन्नीस सौ उनहत्तर से भी जुड़ा हुआ हूँ, जनसंघ के समय से भी राजनीतिक क्षेत्र में लगातार छात्र जीवन में काम करता रहा, किंतु भारतीय जनता पार्टी तिरासी के बाद में, तिरासी में मैं रायसी नगर नगर मंडल का अध्यक्ष रहा। उसके बाद में तीन साल बाद में छियासी के अंदर में मैं गंगानगर और हनुमानगढ़ संयुक्त जिले का जिला महामंत्री बना, जो कि मैं रेगुलर सोलह साल तक वहाँ पर पार्टी के विस्तार का काम करता रहा और अध्यक्ष नए नए आते गए, किंतु जिला महामंत्री मैं अकेला ही रहता था। उस टाइम जिला महामंत्री एक ही हुआ करता था। और उसके बाद में के बाद में मैंने वहाँ इस्तीफा दे दिया और उसके बाद में बीकानेर आ गया। और बीकानेर के अंदर में भी यहाँ पर मैं राजनीति में पहले शहर में जिला उपाध्यक्ष रहा, उसके बाद में दोबारा जिला उपाध्यक्ष बना और उसके बाद में देहात बीकानेर शहर का, देहात बीकानेर का मैं जिला अध्यक्ष बना। और अभी भी सक्रिय राजनीति के अंदर में रहते ही हैं। अभी भी मैं राजगढ़ का और तारानगर का प्रवासी हूँ विधानसभा क्षेत्र का।
ये लंबे समय से भाजपा के बहुत से ऐसे पदों पर रहे हैं और उन पदों पर रहते हुए ये पार्टी और संगठन को मजबूती प्रदान करते आए हैं लगातार। और अभी चुनावी साल है तो बहुत से राजनीतिक श्रीडूंगरगढ़ क्षेत्र को विशेष लेके हम चर्चा करेंगे। तो बात करते हैं भाजपा के पास अभी ऐसे कौन कौन से विजन है, भाजपा के पास ऐसे कौन कौन से मुद्दे हैं जिनको लेकर अभी आप जनता के बीच जा रहे हैं, क्योंकि चुनावी साल है तो बहुत से लोगों को आपसे बहुत सारी उम्मीदें हैं। तो ऐसे कौन कौन से मुद्दे होंगे जिनको लेकर भाजपा पार्टी आगामी चुनाव को लेकर जनता के बीच जा रही है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के पास गिनाने के अनेक मुद्दे हैं, किंतु भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास लेकर के जनता के बीच में जाएगी और विकास को काम को लेकर के हम आगे बढ़ेंगे। और विकास के काम में भारतीय जनता पार्टी श्रीडूंगरगढ़ ही नहीं पूरा राजस्थान जीतेगी और पूरे राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराएगा।
इस बार बात करें श्रीडूंगरगढ़ में तो श्रीडूंगरगढ़ में भाजपा पार्टी का ऐसा क्या प्लस पॉइंट मान सकते हैं कि इस बार भाजपा पार्टी है वो अपना परचम लहराएगी? क्योंकि बात करें चाहे कांग्रेस हो, चाहे सीपीएम हो, चाहे आरएलपी हो, सभी अपने अपने स्तर पे पूरा प्रयास कर रहे हैं जनता को लुभाने का। तो इस बार ऐसे कौन से विशेष ऐसे मुद्दे होंगे या कौन सा प्लस पॉइंट मानेंगे कि भाजपा पार्टी अपना परचम लहराएगी इस बार?
देखिए, जनता है वो प्रताड़ित है, पूरे श्रीडूंगरगढ़ की जनता विशेष तौर से प्रताड़ित है, क्योंकि यहाँ पर दो चैनलों में राजनीति चलती है, कांग्रेस भी राजनीति करती है, कॉमरेड भी करती है, किंतु यहाँ की जनता हताश है और हताश होने के कारण से नगर पालिका के अंदर में प्रचंड बहुमत भारतीय जनता पार्टी को श्रीडूंगरगढ़ की विधानसभा ने, श्रीडूंगरगढ़ की नगर पालिका में जनता ने दिया, उसके लिए हम उनके नतमस्तक है। किंतु हमारे साथ दुख तो ये है कि प्रशासन सारा का सारा कांग्रेस का है, कामरेड का है, और वहाँ पर ऐसे ऐसे लोग बैठे रहते हैं जो जनता को प्रताड़ित करते रहते हैं और जनता त्रस्त है इन लोगों से, क्योंकि अब प्रशासन न तो सफाई का काम हो रहा है, चेयरमैन हमारा है, ये तयशुदा बात है, किंतु चेयरमैन के कहने से न तो कोई प्रशासन चलता है, न ईओ आता है, ईओ तीन दिन में बदलता है, कभी कोई ईओ की पोस्टिंग करा के ले आता है, कभी कोई ईओ की करा करा के ले आता है। और स्थिति ये है कि नगर पालिका में कोई काम नहीं हो रहा और नगर पालिका में सारी अव्यवस्था फैली हुई है, क्योंकि स्टाफ सही नहीं है और चेयरमैन का कहना मान नहीं है, इसलिए नगर नगर का भी काम नहीं हो रहा। तो जनता बड़ी दुखी है और जनता सब समझती है, ऐसी बात नहीं है जनता नहीं समझती है, समझती है। निश्चित तौर से वो बात सारा सिर ठीक रहा तो चेयरमैन का ही फूटता है, किंतु चेयरमैन भी बेचारा क्या करे, उसकी कोई सुनने वाला ही नहीं है, तो चेयरमैन खाली कुर्सी से तो चेयरमैन ही चलती नहीं। तो इसीलिए जनता बड़ी प्रताड़ित है और श्रीडूंगरगढ़ की जनता है वो पूरी तरह इनसे त्रस्त है और आने वाले टाइम में भारतीय जनता पार्टी को वोट करेगी।
बात करें कांग्रेस की तो पिछले दिनों जसरासर में एक किसान सम्मेलन हुआ था, उसमें मुख्यमंत्री सहित कांग्रेस के जो तमाम बड़े नेता थे वो शामिल हुए थे और उस सम्मेलन का निमंत्रण देने कांग्रेस के कद्दावर नेता है रामेश्वर डूडी, वो श्रीडूंगरगढ़ आए थे, यहाँ के लोगों को निमंत्रण दिया तो दिया था। तो क्या लगता है कि रामेश्वर डूडी का यहाँ आना और कहीं ना कहीं लगता है क्या कि आने वाले चुनाव में इसका जो फायदा है वो कांग्रेस को मिल सकता है, भाजपा को टक्कर मिल सकती है?
देखिए, रामेश्वर जी डूडी कद्दावर नेता है, इसमें कोई कसर कमी नहीं है, किंतु ये जो आपका बात कर रहे हो ना जसरासर के अंदर में किसान सम्मेलन हुआ था, किंतु हमारे यहाँ पर श्रीडूंगरगढ़ के अंदर सोनिया सर भी मंत्री जी आए थे, श्रीडूंगरगढ़ भी गए थे, किंतु सोनिया सर में आए तो शहीद की मूर्ति का अनावरण करने के लिए आए थे। शहीद परिवार, मैं तो कल गया था सोनिया सर, तब मेरे को इस बात का पता चला कि सोनिया सर में शहीद परिवार के 20-30 लाख रुपए पल्ले से लगे बेचारे के, और निश्चित तौर से ये बात है कि उनके परिवार की कोई भी तकलीफ तक सुनने नहीं दिया और सीएम से मिलने तक नहीं दिया गया। पूरे के पूरे लोग हैं ना, वो पूरे के पूरे लोग नाराज है कि ये क्या हुआ, किस लिए आए, समझ में नहीं आया लोगों के। तो ऐसा सीएम का आना और शहीद के घर जाना, कहाँ शहीद की पत्नी को नौकरी देने की बात थी कर रहे थे, शहीद परिवार को क्या मिलेगा ये बात कर रहे थे। वो जो हमारे देश का जवान बेचारा सेना वो सीमा पर जाकर के शहीद हो गया, उसके लिए दो शब्द भी कहने लायक वो नहीं रहे। तो ये जनता सब समझती है इन सब बातों को। सोनिया सर के उन लोगों को जब मिला दिया उसके अंदर में, सूडसर के अंदर में, तो उसको लेकर के भी लोग बहुत नाराज थे। लोगों ने कहा भी लोग मिलने के लिए, ज्ञापन देने के लिए कि उनका ज्ञापन तक नहीं लिया गया। जब कहाँ सूडसर है, कहाँ श्रीडूंगरगढ़ है, उन लोगों को राजनीतिक दृष्टि से, तहसील की दृष्टि से जब भी वो लोग आते हैं तो डूंगरगढ़ उन लोगों का आने के लिए सुलभ रहता है। तो वो डूंगरगढ़ को छोड़ करके और कहाँ सूडसर उनको डाल दिया। पहले वो डूंगरगढ़ आए, फिर सूडसर जाए, अगर सूडसर में कोई अधिकारी नहीं मिले फिर डूंगरगढ़ आए, फिर सूडसर जाए, तो तो सूडसर डूंगरगढ़ के बीच में घूमते ही रहेंगे। तो लोगों के अंदर में ये जो किया है ना, इसके लिए पूनरासर के लोगों का, सोनिया सर के लोगों का, सब लोगों का बड़ी तकलीफ में है। लोग बोल नहीं पा रहे, किसके सामने बोले, कोई सुनने वाला नहीं। आज स्थिति है कि गांव-गांव के अंदर में पानी की भयंकर समस्या है, पीने का पानी नहीं मिल रहा, हजार हजार रुपया टैंकर का लोग दे रहे हैं, और यहाँ पर वाटर वर्क्स में जाओ तो अधिकारी नहीं मिलते, अधिकारी सुनते नहीं, और ठेकेदार को काम देते हैं तो ठेकेदार काम करता नहीं, वो कहते भी हमें हमारा पैसा मिलता नहीं। स्थिति तो ये है कि पानी के लिए लोग त्राई त्राई कर रहे हैं, पीने के पानी के लिए। दूसरी स्थिति तो क्या होगी वो आप ही समझ लो। तो जनता है वो प्रताड़ित है, जनता आने वाले टाइम में चुनावों को देख रही है, आने वाले टाइम में भारतीय जनता पार्टी को जिताएगी, इसमें कोई दोहरा नहीं है।
बात करें वर्तमान विधायक कॉमरेड गिरधारी मैया की, तो क्या लगता है आपके हिसाब से अब तक का साढ़े चार साल का कार्यकाल उनका कैसा मानते हैं? क्या उन्होंने जो वादे किए थे उन पर वो कितना खरा उतरे हैं?
देखिए, वो तो जनता से पूछिए, जनता जवाब देगी इस बात का, वो दे रही है गाँव के अंदर में, मैं क्या जवाब दूँ? जनता दे रही है, उनका कार्यकाल कैसा रहा, ठीक है, वो कार्यकाल तो उनका साढ़े चार साल पूरा हो गया, उसमें कोई दौरा नहीं यार, एमएलए वो रहे ही, इसमें भी कोई दौरा नहीं, किंतु जनता का कितना समस्या का निदान किया वो जनता जानती है और जनता बताती है। गाँव में जाकर के जनता से पूछने से सही जवाब वही देगी आपको।
तो भाजपा में भी वर्तमान में बहुत से दावेदार सामने आ रहे हैं, सभी अपने अपने स्तर पे आ, अपनी प्रबल दावेदारी बता रहे हैं। तो क्या लगता है इस बार आप अपनी टिकट को लेकर कितने आश्वस्त हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी है, इसके अंदर में हर आदमी को खुली छूट है, बोलने की छूट है, टिकट मांगने की छूट है, हर कोई को अधिकार है, ये लोकतंत्र का अधिकार है और टिकट मांग सकते हैं, हर कोई मांग सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और पार्टी तय करेगी किसको टिकट देनी है, जिसको भी टिकट देगी तो पार्टी जीतेगी। हमारा तो कहना मतलब कमल का निशान है, कमल का निशान जीतेगा, या इसमें कोई दोहरा नहीं है। टिकट किसको मिले किसको नहीं मिले वो तो अभी समय के गर्भ के अंदर में है, वो तो समय आएगा तब पता लगेगा।
कृष्णा राम जी नाई भी मैदान में है, उन्होंने खुला ऐलान कर दिया है, साफ तौर से कहा है कि मैं भी इस बार चुनाव लड़ूँगा। तो क्या लगता है अगर वो चुनाव लड़ते हैं तो इसका नुकसान भाजपा को होगा या भाजपा पार्टी उनको मनाने का प्रयास करेगी?
देखिए, वो तो पार्टी स्तर की बात है, पार्टी सोचेगी क्या करना है क्या नहीं करना है, किसको मनाना है किसको नहीं मनाना है। भारतीय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, यहाँ पर कोई व्यक्ति की गणना नहीं होती, कोई तो लोकतंत्र में हर कोई आदमी को अधिकार है, लड़े चुनाव लड़े, कुछ भी करे, बोलने का भी अधिकार है, सब कुछ है, किंतु ये निर्णय तो हमारे प्रदेश स्तर पर होता है। तो प्रदेश स्तर पर, केंद्र स्तर पर पार्टी निर्णय लेगी, क्या करेगी, किसको मिलाना है किसको नहीं मिलाना, वो तो पार्टी तय करेगी।
और बात करें श्री डूंगर नगर पालिका प्रकरण की, तो पिछले पिछले दिनों नगर पालिका प्रकरण भी हुआ था श्रीडूंगरगढ़ क्षेत्र में, इस तरह की तरह तरह की चर्चाएँ होती, तो उसमें भी बहुत सारे लोग ये आरोप लगा रहे थे कि इसमें स्थानीय नेता है वो खुलकर आगे नहीं आ रहे हैं, चुप्पी है वो सम से बाहर है। साथ ही भाजपा पार्टी जो एक बड़ी बड़ा विपक्ष के रूप में भी मान सकते हैं, बड़ी पार्टी है, उसमें भी मान सकते हैं कि जो भाजपा पार्टी है वो इन साढ़े चार साल में कोई बड़ा जन आंदोलन खड़ा नहीं कर पाई जनता के मुद्दों को लेकर।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने समय समय पर आंदोलन किया है, यहाँ पर हमेशा प्रदर्शन भी किया है, ज्ञापन भी दिया है, किंतु बहरी सरकार है, सुन नहीं रही है, तो उसका कोई इलाज नहीं है। अब बात जनसंघर्ष यात्रा हमारी गांव-गांव ढाणी ढाणी एक एक ढाणी में हम पहुंचे और गांव-गांव जाकर के लोगों को बताया, लोग हमारे साथ जुड़े, खूब भीड़ जुड़ी लोगों की, और लोग बड़े दुखी है इस बात से पता लगता है। जन आक्रोश यात्रा के अंदर में जब हम गांव-गांव ढाणी ढाण गए तो इस बात का पता लगा। उसके बाद में हमने यहाँ पर भी प्रदर्शन किए, हमने बीकानेर भी हमारे प्रदेश के अध्यक्ष महोदय भी आए थे, आदरणीय अर्जुन राम जी भी थे, तो उन सब आदरणीय राजेंद्र जी राठौड़ भी आए थे, तो हमने प्रदेश जिला स्तर पर भी बीकानेर में मीटिंग की थी। किंतु उसके बाद भी क्या है कि हम तो विरोध ही कर सकते हैं, विरोध करने से कुछ नहीं होता। रही नगर पालिका की बात तो आपको मैंने बताई थी, नगर पालिका के अंदर में ईओ को पीट दिया जाता है और कुछ नहीं होता। बड़ी दुर्भाग्य की बात है, किंतु ये तो समय आएगा तब इन सब बातों का निवारण होगा। अब नगर पालिका में चुप्पी साधे नहीं तो क्या करें, जब आपको एक कुर्सी पर बैठा दिया जाता है पावर दे करके और आपके पास में पावर होता नहीं है और कुर्सी पर बिठा दिया जाता है तो उस कुर्सी की क्या हालत होती है तो, तो आप ही समझते हो। अभी प्रशासन सारा का सारा कांग्रेस का कॉमरेड का है, वो लोग जैसे चलाते हैं वैसे चलते हैं और उन लोगों की हर काम में सहभागिता है, तो वो वो अपने आप में नहीं झगड़ते, वो कहते हैं तुम्हारा काम तुम करा लो, हमारा काम हम करा लें। किंतु जो स्थिति है कि वहाँ का प्रशासन है वो प्रशासन पूरा का पूरा फेल है, प्रशासन कोई काम नहीं कर रहा, नगर पालिका की सफाई नहीं हो रही, गांव में गंदगी भरी पड़ी है और सफाई कर्मचारी है वो नगर पालिका चेयरमैन के कहने में नहीं है, सुनने में नहीं है, वो बार बार रिक्वेस्ट करता है फिर भी नहीं जाते। तो शहर की स्थिति जो है तो उसके लिए सारा का सारा प्रशासन है वो दोषी है। हमारे प्रशासन के खिलाफ में हमारे चेयरमैन ने एक दिन धरना भी लगाया, फिर भी हमने उनको समझाया भी है अगर आप धरना लगाते हो तो अच्छा नहीं लगता, किंतु फिर भी इनके कान पर जूं तक नहीं रहेंगी और स्थिति वैसी की वैसी पड़ी है, गांव में गंदगी फैली पड़ी है। तो अब तो कोई नया आगे चार महीने के बाद में कोई नया सिस्टम आएगा तभी जाकर के शहर की सफाई होगी।
शहर की बात करें तो डूंगरगढ़ बड़ा कस्बा है और यहाँ पे डूंगरगढ़ सहित आसपास के सैकड़ों गांव के महिला पुरुष यात्री आते हैं, लेकिन यहाँ पे सार्वजनिक स्थान पे कहीं भी कोई बैठने की व्यवस्था नहीं है, बस स्टैंड नहीं है। अगर आंधी तूफान आ जाए तो महिलाओं को और यात्रियों को बड़ी दिक्कत होती है। साथ ही सार्वजनिक स्थान पर बस स्टैंड पर कोई भी सार्वजनिक शौचालय नहीं है, तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है। सबसे ज़्यादा दिक्कत है वो ग्रामीण महिलाओं को होती है, क्योंकि ये मूलभूत सुविधा है जो आम जन को हासिल होनी चाहिए।
नहीं, कहने को तो मुख्यमंत्री जी खूब बातें करते हैं, भी हमने ये सुविधा दे दी, हमने ये दे दिया, वो दे दिया, रात कैंप लगाते हैं। रात क्या होता है, जब आदमी एक कहीं पर सफ़र में होता है और उसको लघु शंका की इच्छा हो जाती है, दीर्घ शंका की इच्छा हो जाती है और वो उसको स्थान करने के लिए नहीं मिलता है, तो आपने क्या दे दिया? कुछ नहीं दिया। स्थिति यह है कि यहाँ पर नगर पालिका की जो था एक, वही प्रशासन ने तोड़ दिया और यहाँ पर बसें खड़ी रहने की जगह नहीं है। अब घोषणा तो की है मुख्यमंत्री जी ने भी हम वन विभाग में से चार बीघा ज़मीन दे देंगे, कब देंगे ये समझ में नहीं आता। खाली घोषणा है तो घोषणा से कोई फर्क नहीं पड़ता, घोषणाएं तो बहुत होती है, जब काम का इम्प्लीमेंट होगा तब जाकर के जनता को लाभ मिलेगा। मेरे को लगता नहीं भी कोई ये काम में इम्प्लीमेंट होगा इनके, ये तो भारतीय जनता पार्टी का राज आएगा तभी होगा।
और इस बार अगर भाजपा पार्टी यहाँ पे जीती, आप जीते, तो पहला ऐसा कौन सा कार्य होगा, प्रथम कार्य जो आपके जहन में है और जीतते ही सबसे पहले आप उसका समाधान करवाने का प्रयास करेंगे?
देखिए, डूंगरगढ़ में बहुत बड़ी समस्या पानी निकासी की थी। एक हमारे चेयरमैन ने पहले पहले तीन चार महीना में काफ़ी सुधार भी किया। पहले शहर के अंदर जब बरसात आती थी तो दो दो दिन तक पानी नहीं निकलता था। इस बार सबसे ज़्यादा बरसात हुई और दो घंटे से फालतू पानी नहीं रुकता है। ये काम उन्होंने किया शुरू शुरू के अंदर में, जब तक मतलब इन लोगों को जाना आना शुरू नहीं हुआ था, तब तक दो तीन महीना काम हुआ, सफाई का काम भी हुआ। और कालू जोड़ा जो अपना है, जिसको सूर सागर कहते थे, गंदगी थी इतनी, उस जोड़े को भी सुखाया हमने। तीन महीने तक उसको एक ही काम का, मैंने कहा भी तो सफाई का काम करो आप चेयरमैन साहब, और बेचारों ने किया भी, खूब काम किया। किंतु अब जो जब प्रशासन पकड़ इनके हाथ में आ गई ना, उसके बाद में तो सारा बंटाधार हो गया, कोई काम नहीं हो रहा है। अब भारतीय जनता पार्टी का राज आएगा तो निश्चित तौर से श्रीडूंगरगढ़ के अंदर में विकास का काम होगा। और विकास का काम भी अब जैसे पानी निकासी की व्यवस्था है तो इसमें सीवरेज डाली जाएगी और व्यवस्था करेंगे ताकि पानी की और की दिक्कत नहीं हो और कचरे नाम की चीज़ नहीं हो शहर के अंदर में, ऐसी सफाई की व्यवस्था करेंगे भारतीय जनता पार्टी का राज आएगा तो।
और बात करें श्रीडूंगरगढ़ के दलित भाइयों की, तो अक्सर हम सोशल मीडिया में देखते हैं कि चाहे दलित समाज के लोग हो चाहे दलित नेता हो, वो सोशल मीडिया में अक्सर श्रीडूंगरगढ़ के राजनेताओं पर ये आरोप लगाते रहते हैं कि हमारे साथ राजनीतिक भेदभाव होता है, हमारी उपेक्षा की जाती है। तो क्या कहेंगे ताराचंद जी आप दलित भाइयों को लेके कि उनको लेकर क्या विशेष करने की योजना है आपको?
देखिए, दलित भाई भी हमारे भाई हैं और सबसे ज़्यादा वोट बैंक भी दलित भाइयों का है, तो अगर उनके साथ कोई भेदभाव करते हैं तो वो गलत है। दलित भाइयों के साथ कोई प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। मैं तो इतना ही विश्वास दिला सकता हूँ इस बात का कि भारतीय जनता पार्टी के राज में कभी भी दलित भाइयों के साथ में ऐसी घटनाएं नहीं होती। भारतीय जनता पार्टी तो हम अंत्योदय को लेकर के चलते हैं, जो सबसे पीछे हैं उसको आगे रख करके चलते हैं। तो हमारा तो कोई ऐसा भेदभाव की कोई बात नहीं है और कोई भेदभाव होगा नहीं, और हम दलित भाइयों को आगे रख करके चलेंगे और हमेशा उनके काम में तत्पर रहेंगे। मेरे लिए अगर दलित भाइयों के मेरे लायक कोई मेरे से संबंधित कोई काम हो तो उसके लिए हमारे भारतीय जनता पार्टी का कार्यकाल है, चौबीस घंटा खुला है, आप आएँ, आपका स्वागत है, सत्कार है और आपका काम है वो हम जितना करा पा रहे हैं विपक्ष के अंदर में उतना काम हम करवाएंगे।
और श्रीडूंगरगढ़ की जनता को क्या संदेश, संदेश देंगे, क्योंकि चुनावी साल है तो बहुत सारे जो पार्टियों के लोग हैं वो जनता को लुभाने का प्रयास कर रहे हैं, तो आप क्या संदेश देंगे कि जनता किस तरह का जनप्रतिनिधि चुने, सोच समझ के चुने?
देखिए, जनता जनार्दन होती है, जनता भगवान का रूप होती है, जनता को कुछ सिखाना नहीं पड़ता, जनता अपने आप में सक्षम है हर चीज़ समझने के अंदर में। जनता बोलती नहीं है, टाइम पर आ गए, जब समय आता है ना तब उसका निदान कर दे देती है। तो जनता को कुछ समझाने की, संदेश देने की आवश्यकता नहीं, जनता के मन के अंदर में है, वो समय का इंतजार कर रहे हैं, जैसे ही समय आएगा वो जनता अपने आप बता देगी।
हमारे साथ श्रीडूंगरगढ़ के कद्दावर भाजपा नेता ताराचंद जी सारस्वत, जिन्होंने खुलकर अपने विचार रखे और हमने भी तमाम तरह के जो राजनीतिक सवाल थे वो सवाल इनसे किए, इन्होंने उनका खूबसूरती से जवाब भी दिया और आने वाले चुनाव को लेकर भी इन्होंने बहुत सारी बातें की, कहा कि अगर भारतीय जनता पार्टी आई तो निश्चित तौर से श्रीडूंगरगढ़ में खूब सारे विकास कार्य होंगे। साथ ही इन्होंने श्रीडूंगरगढ़ की जनता को कहा है कि इस बार निश्चित तौर से हमारी सरकार आई तो विकास होगा और हमारी ये चुनावी यात्रा लगातार जारी रहेगी। श्रीडूंगरगढ़ के तमाम जनप्रतिनिधि, श्रीडूंगरगढ़ क्षेत्र के सभी गाँव के लोगों के जो विचार है वो आप लोगों तक हम लगातार पहुंचाते रहेंगे। आप लोग लगातार हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।